इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं उत्तर प्रदेश congress कमेटी के मीडिया संयोजक ललन कुमार, जो आए दिन ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करते हैं और आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर गांव-गांव जाकर महिलाओं को सम्मानित भी कर रहे हैं। तो सर, महिला दिवस है आज और महिला सुरक्षा की बात की जाए तो प्रदेश में जो हालत है उस पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मुख्यमंत्री ने मिशन शक्ति का जो ढोंग रचा है, हमारी जितनी भी माताएँ एवं बहनें हैं उनके साथ जो अपराध हैं वो बढ़ रहे हैं उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में जो लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है वो बढ़ती जा रही है। आज चूँकि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, हमारे जितनी भी माताएँ एवं बहनें हैं, आशा बहू हैं, आंगनबाड़ी हैं या जितनी भी सहायिका सेविका हैं, कोरोना जैसे महामारी के दौर में अपना जान की बाजी लगा करके उन लोगों की मदद किया। मान लीजिए किसी बहन को दिक्कत थी तो कोरोना जैसे काल में कोई घर से नहीं निकलता था तो आप सब निकल के जाते थे, उनकी मदद करते थे। तो आप सब एक कोरोना वॉरियर्स के रूप में थे। सरकार क्या कर रही है, चाहे यहाँ का विधायक हो, सांसद हो, मंत्री हो, किसी ने आप सबके ऊपर ध्यान नहीं दिया, ना दे रहा है। मुझे लगता है कि आप सब बताएँगे कि पिछले चार साल में विधायक जी कितने बार आए आप सबके बीच में, सांसद जी कितने बार आए, ये सब बताएँगे। तो मैंने एक छोटा सा तरीका अपनाया कि आप सबको सम्मान देना और गांव-गांव में जा कर के देना है और कुछ आर्थिक मदद भी करनी है, जैसे पुष्प है, कुछ शॉल है। एक सम्मान, देखिए सम्मान से बढ़ कर के कुछ नहीं है, आप सब जानते हैं। आप कोई भी कितना भी कुछ कर ले, कितने भी बड़े पोस्ट पे हो, लेकिन हमारी माताएं एवं बहनें हैं, हमारे भारत के निर्माण में जो इनका योगदान रहा है उसको कोई नकारा नहीं जा सकता है। चाहे वो किसान हो, चाहे वो आज युवा वर्ग परेशान है। आज महंगाई देखिए, आज आज हमारे जितने भी माताएं एवं बहनें हैं, गृहिणी हैं, उनको घर चलाना मुश्किल हो गया है। आठ सौ रुपये पार सिलेंडर चल रहा है, तीन सौ पचहत्तर रुपये उत्तर प्रदेश, जब हमारी यूपीए की सरकार थी, congress की सरकार थी जब सेंट्रल में, तीन सौ पचहत्तर रुपये यही गैस की कीमत थी और आठ सौ रुपये का पार हो गया। डीजल पेट्रोल की कीमत देखिए, तीस रुपये बत्तीस रुपये मिलना चाहिए, जीएसटी के अंदर क्यों नहीं लाते हैं लोग, सत्तर रुपये टैक्स ले रहे हैं। ये महंगाई, ये जितना है, ये सब किसके ऊपर है? ये आम जनता के ऊपर है, हम सब उसका भुगत रहे हैं। इसलिए एक तरफ महंगाई की मार है, दूसरे तरफ जितने हमारे आशा बहू या आंगनबाड़ी या जो भी है, इनको आप सही से देखिए कुछ भी नहीं मिलता। चाहे मानदेय की बात करें, वेतन तो मिलता ही नहीं है। क्या इनको वेतन नहीं मिलना चाहिए? अपना जीवन इन्होंने समाज के प्रति समर्पित कर दिया है। बाकी शिक्षक वगैरह लोग होते हैं, उनको तनख्वाह मिलती है, उनको पेंशन भी मिलती है रिटायर होने का, तो इनका भी इनको हक मिलना चाहिए और ये इनका हक है। और मैं ये हक दिला करके रहूँगा, चाहे मुझे सरकार से जो भी लड़ाई लड़नी पड़े, चाहे जो भी प्रक्रिया अपनाना पड़े, जो भी कानूनी लड़ाई लड़नी पड़ेगी, मैं आप सब माताएं और आज महिला, चूँकि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, तो आज मैं सारे माताएं एवं बहनों को ये मैं बताना भी चाहता हूँ, विश्वास दिलाता हूँ कि आप सब मिलजुल करके रहिए, एक साथ रहिए, आपकी लड़ाई हम लड़ेंगे, आपके बेटे बन के, आपके भाई बन करके, आपके दोस्त बन के हम आपकी लड़ाई लड़ेंगे सरकार से, और आपका हक आपको हम दिलवाएंगे, और आपका हक कोई नहीं छीन सकता। जो महिलाओं का सम्मान नहीं कर सकता, जो सरकार महिलाओं को सहायता नहीं दे सकता, वो सरकार को सरकार में बने का कोई हक नहीं है।
सर, हमारे चैनल के माध्यम से आप देश की महिलाओं को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि जितने भी हमारे पत्रकार बंधु हैं वो सच दिखाना सीख लें। अगर सच दिखाना सीख लेंगे तो मुझे लगता है कि इन सब की समस्या जो है उस गूंगी बहरी सरकार तक पहुंच जाएगी। और आने वाले दिन में जब भी चुनाव होंगे या जो भी होगा, चूँकि लोकतंत्र में सबसे बड़ी पावर है वोट का, वो हमारी माताएं एवं बहनें समझ रही हैं कि वोट का इस्तेमाल कहाँ करना है और कैसे करना है और किस रूप में करना है और किसके लिए करना है। चूँकि आज इनके साथ जो संकट की घड़ी है उसमें कोई खड़ा नहीं है। तो मैं यही आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि आप जितने भी जर्नलिस्ट हैं वो सच दिखाना शुरू कर देंगे तो ये जो भी ढोंगी सरकार है वो तुरंत गिर जाएगी। धन्यवाद।
तो देखा आपने, मीडिया संयोजक ललन कुमार का कहना यही है कि सरकार से जितनी भी लड़ाई लड़नी पड़े हम लड़ाई लड़ेंगे और महिलाओं को और देश की जनता को उनका हक दिला के रहेंगे। कैमरा पर्सन संजय पाल के साथ मैं शिवांगी, JMD Khabar, लखनऊ।